सो गाइस लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्या देखा था? Roots ऑफ़ Complex Number का हम लोगों ने फ़र्स्ट टाइप देखा था। आज हम लोग सेकंड टाइप करने वाले जो हम लोग एक्सप्रेशन या तो इक्वेशन से हम लोग सॉल्व करके निकालने वाले उसके Roots. सो, कैसे आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है Aniket Singh and welcome back to our YouTube channel Learnomatics. तो पिछले वीडियो में हमने हमने क्या देखा था? टू के प्लस पाई हम लोग कर रहे थे। Cos theta is equal to cos of two k plus pi plus theta कर रहे थे। तो यहाँ पर भी वही चीज फॉलो करना है हमें। तो हम लोग सबसे पहले जाते हैं एक्सप्रेशन के पास, क्या दिया है हमें? X raise to six minus i equal to zero दिया। ओके, तो x रेस टू सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ? इक्वल टू आई लिख सकता हूँ। अब मेरा अप्रोच क्या होगा, जिस वहाँ पर भी जैसा मेरा अप्रोच था पिछले वीडियो में भी, उस तरह से ही हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं। तो क्या होगा, मैं ये सिक्स को हटा के पहले मैं i raise to one by six कर देता हूं। फिर उसके बाद क्या होगा, मुझे आई चाहिए और डी मॉइवर्स यहाँ पर यूज आता ही है हमेशा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि डी मॉइवर्स में कन्वर्ट करना है हमें कॉस और साइन के टर्म में। तो क्या आता है, cos theta plus i sine theta. तो वो टीटा क्या रहेगा जिसपे आई वैल्यू आने वाला है, हमें ये फाइंड करना है पहले, सबसे पहले तो। तो आई वैल्यू कब आएगा, मतलब कब आना चाहिए, जब साइन का वैल्यू वन होगा तभी आई मिलेगा और ये वैल्यू जीरो होना चाहिए। तो कॉस जीरो कब होता है, कॉस जीरो कब होता है, पाई बाई टू पे जीरो होता है, पाई बाई टू पे जीरो होता है। और ये कब जीरो होता है, ये वन कब होता है, पाई बाई टू पे होता है। तो ये वैल्यू पे हमें समझ में आता है कि ये वैल्यू पे क्या रहेगा हमारा वैल्यू, आई रहेगा। पुट करके देख लोगे तो जीरो प्लस आई, ये जीरो प्लस आई वन क्या आने वाला है, आई आने वाला है। ओके, तो नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं हम लोग। अभी मैंने क्या बोला था, जब भी हमने थीटा मिल जाता था हमें क्या करना चाहिए, उसके बाद हमें डायरेक्ट पुट करना है। थीटा की जगह क्या पुट करना है, cos of two k pi plus theta जो भी हमारा है वो पुट करना है। तो वही हम लोग कर रहे हैं अभी, i sine two k pi plus pi by two हो गया। ओके, और ये raise to one by six है, इसको हम लोग लास्ट में करने वाले हैं। तो ये क्या होगा, अभी देखो मल्टीप्लाई करेंगे तो four k pi plus pi, four k pi plus pi, four k pi plus pi. अब इसमें से पाई कॉमन दिख रहा है मुझे, मैं पाई कॉमन ले लूँगा तो क्या आएगा, ऐसा आएगा, पाई पाई कॉमन ले लिया मैंने तो इस तरह से आएगा, और डिवाइड में टू टू है, तो क्या होगा, cos four k plus one pi by two. समझ में आ रहा है ये चीज कैसे हुआ? तो नेक्स्ट यहां पर भी सेम उसी तरह से आने वाला है, i sine four k plus one pi by two आ जाएगा। ओके, और ये क्या है, वन बाई सिक्स था। अभी ये वन बाई सिक्स को हमें क्या करना है, अंदर ले लेना है। तो डी मॉइवर्स जब हम लोग अंदर लेंगे तो ये नीचे क्या हो जाएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, क्या हो जाएगा नीचे, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है? तो अभी ये एंगल्स मिल गए हैं दोनों। तो अभी हमें क्या करना है ना, के का वैल्यू कब कितना पुट करना है, अभी सिक्स है ना, तो सिक्स सिक्स Roots निकालने हैं हमें, तो मतलब ज़ीरो से लेके फाइव तक पुट करना है। तो हम लोग पहले के का वैल्यू ज़ीरो पुट करते हैं। Put k equal to zero, तो क्या होगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा, ये ज़ीरो हो गया, ये मतलब क्या हो गया, ज़ीरो प्लस वन वन, मतलब पाई बाई ट्वेल्व बचा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा उस टाइम पे, cos pi by twelve plus i sine क्या होगा, पाई बाय ट्वेल्व हो जाएगा। ये भी सेम उसी तरह से, ठीक है। इसके आगे हमें सिंप्लीफिकेशन नहीं आता है, पाई बाई टू का हमें एंगल का वैल्यू पता नहीं है, तो हम इस तरह से भी इसे छोड़, छोड़ सकते हैं। तो ये एक रूट आया हमारा, तो आप चाहो तो इधर एक्स जीरो लिख सकते हो, फर्स्ट रूट है इसलिए, ठीक है। अभी आगे जाते हैं हम लोग, put k is equal to one किया हमने, वन पुट किया यहाँ पे, तो क्या आएगा, four plus one five pi by twelve, तो क्या हो जाएगा ये फाइव पाई बाई ट्वेल्व हो जाएगा, five pi by twelve plus i sine five pi by twelve हो गया, ओके। तो ये पहला, पहला ये आ गया, दूसरा ये आ गया हमें Roots, ये दूसरे Roots आ गए। अब हम बढ़ते हैं तीसरे रूट की तरफ। तो तीसरा रूट हमें अगर लाना है, क्या पुट करेंगे, के के जगह पे वन पुट करेंगे। तो के का जब वैल्यू हम लोग वन पुट करेंगे तो क्या आएगा, देखो जरा, जब यहाँ पर वन पुट करेंगे तो क्या होगा, टू पुट करेंगे, सॉरी वन पुट कर दिया ना, टू पुट करेंगे तो क्या आएगा, फोर टू eight, eight plus one, eight plus one nine, nine pi by twelve हो जाएगा। क्या होगा, cos nine pi by twelve plus i sine nine pi by twelve. उसी तरह से अब हम नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्या पुट करेंगे, k is equal to three. जब थ्री पुट करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर देखो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं अभी, थ्री फोर ज़ा twelve, twelve plus one thirteen, thirteen pi by twelve, thirteen पहले लिख लेते हैं उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, thirteen pi by twelve plus i sine thirteen pi by twelve. तो अब इसे मुझे कन्वर्ट करना होगा अगर, तो मैं क्या कर सकता हूँ, pi minus pi by twelve कर सकता हूँ, pi minus pi by twelve कर सकता हूँ, वही आने वाला है मेरा, माइनस नहीं प्लस आएगा, प्लस आएगा, twelve pi plus pi thirteen pi by twelve हो जाएगा, तो वही आएगा मेरा एंगल। तो अब मैं यहाँ पर क्या लगाऊंगा वापस, Allied एंगल लगाऊंगा। Allied एंगल मतलब ये पाई प्लस थीटा मतलब थर्ड क्वाड्रेंट हो गया। थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है क्या, नहीं होता, वहां पे कॉस नेगेटिव होता है। तो ये क्या हो जाएगा, cos minus cos pi by twelve, और सेम साइन पॉजिटिव होता है क्या, थर्ड में नहीं होता है, तो उसी तरह से ये भी क्या हो जाएगा, minus i sine pi by twelve, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें से माइनस कॉमन ले सकता हूँ, cos pi by twelve minus i sine pi by twelve हो गया, प्लस यहाँ पर प्लस हो जाएगा, माइनस कॉमन लिया इसलिए, ये एक्स थ्री आ गया हमारा। अब k is equal to four put कर रहे हैं हम लोग, फोर पुट करेंगे तो क्या होगा, Four four sixteen plus one seventeen seventeen pi होगा। Seventeen pi by twelve plus i sine seventeen pi by twelve. अब अगर इसको सिंप्लीफाई करना रहेगा तो कैसे लिखेंगे हम लोग? Pi plus five pi by twelve अगर लिख रहे समझो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये पहले ये भूल जाओ। ट्वेल्व इंटू पाई किया तो क्या होता है? ट्वेल्व पाई। ट्वेल्व पाई पे क्या ऐड करेंगे तो सेवनटीन होगा, फाइव ऐड करेंगे तो सेवनटीन होगा। तो उसी तरह से हम क्या करेंगे यहाँ पर, देखो यहाँ पर क्या बन गई, सेम आ रहा है टीटा, बस ये टीटा का वैल्यू चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर ये किसको इक्वल हो जाएगा? Cos five pi by twelve plus i sine five pi by twelve. और उसी तरह से जब फाइव की वैल्यू निकालेंगे, यहाँ पर माइनस आएगा, एक्चुअली देखो यहाँ पर मैंने बताया था ना उस तरह से, तो अगर के की वैल्यू निकालेंगे तो फाइव पे तो क्या आ जाएगा? कॉस, क्या यहाँ पर फाइव पुट करेंगे, फाइव फोर जा twenty plus twenty one pi हो जाएगा, twenty one pi upon twelve plus i sine twenty one pi by twelve. अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, same process, pi plus pi by twelve करूंगा मैं, क्या होगा? थर्टीन आ रहा है, मुझे क्या चाहिए? ट्वेंटी वन, तो कितना ऐड करूंगा इसके अंदर? आपको एक और चीज बता दूं मैं यहाँ पर, हम लोग अगर ये कंपेयर करेंगे ना, देखो जीरो और ये वाला, ये वाला देखो, देखो यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व वाला आ रहा है, हम लोग कन्वर्ट किए तो मतलब क्या हो गया, प्लस माइनस, ये दोनों एक साथ लिख सकते हैं हम लोग प्लस माइनस करके, और फिर ये वाला टर्म आ गया यहाँ पर। तो उसी तरह से ना अब हमें यही टर्म मिलने वाला है वापस यहाँ पर। तो हम लोग पहले देख लेते हैं, जब यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो क्या ऐड करना पड़ेगा, यहाँ पर नाइन ऐड करना पड़ेगा। तो क्या होगा, ट्वेल्व प्लस नाइन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, सेम बस माइनस कॉमन, जिस जैसे ये प्रोसेस में किए थे वैसे ही, और यहाँ पर क्या आएगा, cos nine pi by twelve plus i sine nine pi by twelve. तो ये आया हमारा फिफ्थ सिक्स्थ रूट, ठीक है। तो अगर किसी ने भी आपको पूछ लिया ना इस टाइप का सम कैसा भी, रेस टू कितना भी होने दो, कैसे भी आया ना, तो आपको ये Roots निकालने आने चाहिए। देखो एक पूरा हमें सिक्स Roots पूरे मिल चुके हैं, उस तरह से निकालने आना चाहिए। तो आप जब लास्ट में लिखोगे ना तो इस तरह से लिख सकते हो कि the roots are plus minus cos pi by two plus i sine pi by two. क्यों प्लस माइनस बोला मैंने? क्योंकि यहाँ पे माइनस है और यहाँ पर पूरा प्लस है, पूरा ब्रैकेट के साथ लेना है, ठीक है। सो गाइस होप आपको ये सम समझ में आया होगा। तो आपको भी एक क्वेश्चन देना चाहता हूँ होमवर्क के लिए, घर पे जो आप करो, ये सब, ये जो हमें, ये हमने निकाल लिया है, हाँ ये वाला जो पार्ट है ना हमने निकाल लिया है Roots इसका, और आपको ना इसका भी Roots निकालना है। क्वेश्चन देखो क्या बोला है, find the roots common to this both. तो ये इसका Roots तो हमने निकाल लिया पूरा, इसका भी Roots आपको निकालना है और आपको चेक करना है कौन से Roots कॉमन है, और जो Roots कॉमन है, कॉमन मतलब सेम सेम रहेंगे, वो आपका आंसर हो जाएगा। सो होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और ऐसे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर दे, और अगले वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड। Thank you.